नहीं डीजल लगेगा, नहीं पेट्रोल, नहीं इलेक्ट्रिक की है काम, और एक करेगा ट्रैक्टर अब खेत में काम।
मैंने किसानों के लिए एक छोटा सा mini tractor बनाया है, जिसमें किसी तरह का कोई भी फ्यूल या डीजल-पेट्रोल की आवश्यकता नहीं है। इसे बस इंसान अपने पौडलिंग की तरह चलाना है और वो सुरत और अपने खेती के सारे काम कर लेगा उससे।
इस हैंडल को जिस प्रकार घुमाएंगे उस प्रकार घूमता रहेगा। साइकिल के चैन पौडिल को इसमें लगा करके और इस बहुत ही अद्भुत आविष्कार को संजीत रंजन जी ने किया है।
तो हम सोचे क्यों ना हम छोटा ट्रैक्टर ऐसा ही बना लें ताकि हम अपने जितना छोटा छोटा खेत है हम खुद की एनर्जी से कर लें।
हाँ।
हमें ना तो सरकार पर निर्भर करना पड़ेगा और ना ही किसी गवर्नमेंट पे। हम अपनी एनर्जी से खर्चा भी कर लेंगे, ना हमें डीजल-पेट्रोल की मार झेलनी पड़ेगी, ना बैटरी के, ना कुछ भी। कोई भी आपको महसूस नहीं होगा कि हम ट्रैक्टर चला रहे हैं।
हाँ।
आ, आपको ऐसा लगेगा कि हम साइकिल से भी हल्का चीज़ चला रहे हैं।
क्या आपने किसी अपने को एक्सीडेंट में खोया है? अगर हाँ, तो आप भी छिपे हुए बीमा क्लेम के द्वारा परिवार की मदद कर सकते हैं। Bharat Claims ऐप को डाउनलोड करें और आज ही करें क्लेम अपनी Hidden Insurance.
नमस्कार दोस्तों, आज तक तो आप लोगों ने डीजल से चलने वाला ट्रैक्टर देखा था जो खेतों में डीजल के सहारे और मोबिल के सहारे काम करता था, सिर्फ एक ड्राइवर की आवश्यकता थी। लेकिन आज बिहार के पश्चिमी चंपारण जिला के नौतन प्रखंड क्षेत्र के धुसवा के संजीत रंजन ने एक ऐसा कारनामा कर दिखाया है जिसको देखने के लिए अपने बिहार के तमाम जगह के लोग जो कि हैं यहाँ आ रहे हैं और इनका प्रशंसा भी कर रहे हैं। बता दें कि जो यहाँ ट्रैक्टर आप देख रहे हैं, नहीं इस ट्रैक्टर में मोटर लगा हुआ है, नहीं ये कृषि इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ से चल सकता है और नहीं इसमें डीजल-पेट्रोल और या मोबिल का काम है। ये अपने पैरों के सहारे आप चला सकते हैं और छोटे वर्ग के जो किसान हैं मतलब इस ट्रैक्टर के सहारे थोड़ा थोड़ा सा खेती आराम से कर सकते हैं। एक ही पौडिल से इस ट्रैक्टर को आप पीछे भी कर सकते हैं और आगे भी कर सकते हैं। तो आइए संजीत रंजन जी से बात करते हैं, तब तक बने रहे हमारे चैनल के साथ। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी नमस्कार, मेरा नाम संजीत रंजन है और मैंने किसानों के लिए एक छोटा सा mini tractor बनाया है, जिसमें किसी तरह का कोई भी फ्यूल या डीजल-पेट्रोल की आवश्यकता नहीं है। इसे बस इंसान अपने पौडलिंग की तरह चलाना है और वो सुरत और अपने खेती के सारे काम कर लेगा उससे।
अच्छा संजीत रंजन जी, बचपन से क्या सोच था आपके मन में?
देखिए, जब प्रधानमंत्री मोदी जी ने स्वच्छ भारत मिशन की अब शुरुआत की थी तो उसी को ध्यान में रखकर हमने सोचा क्यों ना हम कुछ ऐसा बनाए जो देश के काम में आ सके।
काम में आ सके।
उसी को सोचकर मैंने एक, एक ट्रैक्टर का डिजाइन किया। ठीक है, अभी हम बीएससी पढ़ाई कर चुके हैं और इन्वेंशन करते हैं।
अच्छा, क्या करते हैं अभी आप? अच्छा अच्छा, ट्रैक्टर बनाने के लिए कब सोचे अपने मन में?
करीब 2018 में सोचे थे, इसका फार्मूला भी बना लिए थे, लेकिन हमारे पास पैसा नहीं था तो इसलिए इसको छोड़ दिए थे।
हाँ। अच्छा, एक ट्रैक्टर बनाने में कितना आपका इन्वेस्ट हो रहा है पैसा यहाँ?
अभी हमारा बीस हज़ार रुपये खर्चा है एक ट्रैक्टर में।
अच्छा, एक ट्रैक्टर बनाने में बीस हज़ार।
जी जी।
अच्छा, और एक घंटा में कितनी खेती कर, मतलब कितने खेत को हम लोग जोत सकते हैं इससे?
इस अगर इस तरह का ट्रैक्टर मॉडिफाई किया जाए तो एक घंटे में तीन घंटा खेत की जुताई हो सकती है पैरों से।
पैरों से? हाँ।
और कोई भी आपको महसूस नहीं होगा कि हम ट्रैक्टर चला रहे हैं।
हाँ।
आ, आपको ऐसा लगेगा कि हम साइकिल से भी हल्का चीज़ चला रहे हैं।
हाँ।
हमको एहसास भी नहीं होगा कि हम ट्रैक्टर चला रहे हैं।
मतलब इसमें क्या ऐसा चीज़ लगाया है जो कि
इसमें हमने बहुत हाई क्वालिटी के गियर बॉक्स का इस्तेमाल किया, जो नए डिजाइन पर सोच कर हमने बनाया है अपने दिमाग।
हाँ। अच्छा, नए नए डिजाइन पर सोच करके।
हाँ जी।
अच्छा, ट्रैक्टर कितने दिन में बनाए थे आप?
करीब हम दस दिन के आसपास में बनाए थे।
दस दिन में बना लिए थे।
जी, और उसके बाद इसका प्रदर्शनी के लिए हम गोवा चले गए थे।
तो
वहाँ पर हमको इस ट्रैक्टर का सर्टिफिकेट भी मिला है आई I S I.
हाँ प्रदर्शनी के लिए लेकर गए थे इसको?
नहीं, इसका छोटा वर्जन डेमो लेके गए थे और इसका वीडियो और पेपर भी वहाँ दिखाए थे, तो उन्होंने हमको एक सर्टिफिकेट दिया एच ई ट्रैक्टर के नाम से।
अच्छा। अच्छा, इसी ट्रैक्टर के नाम से, एच ई ट्रैक्टर के नाम से।
जी, ह्यूमन एनर्जी ट्रैक्टर के नाम से।
अच्छा अच्छा, अब इसका स्पीड कितना है आपके देखने से लमसम?
अभी इसका स्पीड पाँच किलोमीटर पर घंटा है, ठीक है, लेकिन इसका स्पीड हमको बढ़ाकर पंद्रह किलोमीटर पर घंटा करना है।
मतलब क्या चीज़ लगाएंगे उसमें कि इसका स्पीड बढ़ जाए?
उसमें थोड़ा सा गियर में हम गलती कर दिए थे, अचानक हमको जाना था, ध्यान नहीं दिए, तो स्पीड इसका कंट्रोल नहीं कर पाए। अब गियर को फिर हम मॉडिफाई कर देंगे तो इसका स्पीड ऑटोमेटिक, इसमें लगाए भी हैं वैसे गियर।
अच्छा, इसको कैसे गिराते हैं, फार को कैसे नीचे लाते हैं आप?
चलिए देखिए, यहाँ पे आप फार्म में भी कोई साइंस ज़्यादा साइंस नहीं लगा, बस यहाँ इसको दाबना है और ये ऑटोमेटिक गिर जाएगा।
अच्छा, एक बोल्ट के सहारे देखेंगे आप, जितने भी हमारे चैनल से बने हुए मेरे मित्र हैं, मेरे भाई हैं, देखेंगे यहाँ एक बोल्ट के सहारे इस ट्रैक्टर के फार को गिराया जाता है।
बोल्ट के सहारे ये टंगा रहेगा।
जैसे में ऐसे लगाएं और ऐसे इस कर दिए, फिर यहाँ से अगर इसको निकालना है फिर ऐसे करेंगे, नीचे कर देंगे, फार अपने आप मिट्टी में चला जाएगा और सिर्फ पौडिल घुमाते रहना है और खेत जो कि है जोताता रहेगा। अच्छा, आपको क्या लगता है अगर स्पीड बढ़ जाता है तो क्या बिहार में हर एक घर में ट्रैक्टर दिखेगा?
हम तो चाहते हैं कि बिहार का हर घर में ट्रैक्टर पहुँचाएँ, जितने भी छोटे छोटे खेत हैं उनको आसानी से मतलब किसान अपनी ऊर्जा से खेती कर लेगा, किसी डीजल-पेट्रोल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई बैटरी चार्ज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जाएगा।
हाँ। अच्छा, आपने क्या सोचा था अपने मन में, मतलब इस ट्रैक्टर को लेकर के कि इसको बनाने से हमारे यहाँ के किसानों को क्या सहूलियत मिलने वाली है?
देख देखिए, हम अपने खुद फ़ायदे के लिए हैं।
हाँ।
हमारे पास जितने भी खेत हैं सारे छोटे छोटे कोले हैं, करीब एक कटा है उससे कम है, ठीक है। तो हमारे पिताजी क्या करते हैं, हमेशा वो उसको ट्रैक्टर वाले के पास जाते हैं, ट्रैक्टर वाला कहता है इतना छोटा खेत में हमारा ट्रैक्टर नहीं चल पाएगा, तो रिजेक्ट कर देते हैं लोग।
हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा, खास करके अपने लिए बनाए हैं।
हाँ हाँ, तो क्या किए कि हम सोचे क्यों ना हम छोटा ट्रैक्टर ऐसा ही बना लें, ताकि हम अपने जितना छोटा छोटा खेत है हम खुद की एनर्जी से कर लें, हमें ना तो सरकार पर निर्भर करना पड़ेगा और ना ही किसी गवर्नमेंट पे।
हाँ।
हम अपनी एनर्जी से खर्चा भी कर लेंगे, ना हमें डीजल-पेट्रोल की मार झेलनी पड़ेगी, ना बैटरी के, ना कुछ भी।
क्या इसमें महंगाई भी कुछ देखें आप?
महंगा महंगाई भी नहीं होगा कुछ भी, सहूलियत मिल जाएगी हमको।
हाँ, महंगाई से भी सहूलियत मिलने वाली है। हाँ,
इसी को सोच कर हमने क्या किया, अपने अपने फ़ायदे के लिए हम इसको बनाए हैं।
बना लिए हैं।
हाँ अपना, हाँ, इससे मतलब यहाँ पे जितना सब्जी वब्जी खेती हम इसी से करते थे।
अपना खेती किए हैं कभी इससे? अच्छा, सामने जो सब्जी की खेती देख रहे हैं जिसमें अभी लगा हुआ है घेवड़ा कहते हैं इसको, जिसको नेनुआ भी कहा जाता है, और और भी बहुत सारे फसलें हैं जैसे लौकी है, भिंडी है, यहाँ तरोई है, ऐसे ऐसे फसल इसी ट्रैक्टर के माध्यम से जोताई कर और इन्होंने करा है।
भिंडी उंडी है सब उधर, सब यहाँ पर।
तो आपने तो बताया कि बीस हज़ार हमको बनाने में लगा, तो फिर इसमें आपको किस प्रकार इनकम होगी जिस?
देखिए, ये अगर एक प्रोडक्ट बनाते हैं तो उसमें ज़्यादा पैसा लगता है, अगर यही चीज़ अगर बार बार मतलब अधिक मात्रा में बनाया जाएगा तो इसका कॉस्ट ऑटोमेटिक घट जाएगा, ऑटोमेटिक घट जाएगा।
हाँ। अच्छा, घट जाएगा ये, ऑटोमेटिक घट जाएगा।
हाँ,
अच्छा, बचपन से क्या सोच था आपके मन में?
हम बचपन से ही कुछ कुछ नया नया डिवाइस बनाते रहते हैं।
हाँ।
ये हमारा तीसरा प्रोजेक्ट है।
तीसरा प्रोजेक्ट।
तीसरा है।
आप प- पहले क्या बनाए?
पहला हम बिजली कंट्रोलर बनाए हैं, जिससे रूम में आप रहिएगा तो आपका बिजली जलेगा, रूम से जैसे बाहर निकलेगा ऑटोमेटिक आपका बिजली ऑफ कर देगा।
हाँ। अच्छा, वो कहाँ बनाए थे? घर पे ही कि क्या?
घर पे ही बनाए हैं।
हाँ।
और दूसरा प्रोजेक्ट बनाया सेना के लिए एक डिवाइस बनाया है जो कुछ दिन में लॉन्च होने वाला पूरे इंडिया में।
अच्छा।
उसके लिए पीएम मोदी को भी पत्र लिखे हैं, इसके लिए भी पीएम मोदी को पत्र लिखे हैं।
अच्छा, इसके लिए भी पीएम मोदी जी को पत्र लिखे हैं आप।
जी।
मतलब आप क्या सोच रहे हैं अपने मन में, पैसे की कमी है तो क्या मतलब किस प्रकार काम करेंगे कि ऐसा ऐसा ट्रैक्टर आप 500, 200, 400 बना के बिहार के अदर लोग लोगों को दिया जाए, अदर राज्य को भी दिया जाए।
हाँ, अदर राज और और जो राज्य को भी दीजिए, हमारे जितने भी जिले आसपास के जितने भी किसान उनको हम छोटे छोटे खेत हैं जिनके पास है उनको हम प्रोवाइड कर देंगे। वो जितना कि इसका इस्तेमाल करें देश में प्रदूषण कम होगा, डीजल की मात्रा कम हो जाएगी, खपत कम हो जाएगा और उनकी आय ऑटोमेटिक दुगुनी हो जाएगी।
और आय भी दुगुनी हो जाएगी। अच्छा, आपके पिताजी का नाम क्या पड़ेगा?
पिताजी का नाम राम कुमार शर्मा है, वो बड़ा ही काम कारपेंटर का काम करते हैं।
अच्छा। संजीत रंजन जी बचपन से ही एक नए नए सोच रखते हैं कि क्यों नहीं नया चीज़ बनाया जाए और बिहार के बिहार राज्य को दी जाए। और ख़ास करके बिहार राज्य के अलावा अगर इस प्रोडक्ट की मांग अगर हो रही है मार्केट में तो इसको अदर राज्य के लिए भी भेजा जाएगा, जिससे हमारे बिहार का नाम भी ऊंचा होगा और यहाँ के भी लोग अपने आप में अपने गर्व करेंगे कि हमारे बिहार के पश्चिमी चंपारण जिला के चंपारण का एक बेटा जो कि एक गरीब परिवार के होते हुए भी एक ऐसा आविष्कार कर डाला, जितनी पैसा में हम लोग एक मोटरसाइकिल नहीं खरीद सकते हैं उतनी पैसा में अब लगने जा रहा है बिहार के हर एक दरवाजे पे mini tractor. जो ट्रैक्टर बिहार के पश्चिमी चंपारण जिला नौतन प्रखंड क्षेत्र के धुसवा के संजीत रंजन ने बनाया और बचपन से ही नया नया कारनामा कर दिखाए हैं। आगे लिखा हुआ है जय जवान जय किसान, और एक किसान का इस पे पिक्चर भी लगाया गया, फोटो लगाया गया है। छोटा छोटा ट्रैक्टर, ट्रैक्टर का चक्का है और इसमें इंजन आप अगर सोच रहे होंगे तो नहीं है, इस सिर्फ है जो कि है हैंडल गियर है। इस हैंडल को जिस प्रकार घुमाएंगे उस प्रकार घूमता रहेगा और जिधर ले जाएंगे दाहिने बाएं जहां मोड़ना है सीधे पीछे उस प्रकार इसे आप चला सकते हैं। सिर्फ आपको यहाँ दिखेगा अगर मतलब मशीन में तो सिर्फ एक चैन पाउडल दिखेंगी जो आपको साइकिल में भी दिखने को मिलता है, और उसी साइकिल के चैन पौडल को इसमें लगा करके और इस बहुत ही अद्भुत आविष्कार को संजीत रंजन जी ने किया है। खबर को शेयर करते रहे हम Raja. जय हिंद, जय भारत, जय चंपारण।